फाइनली दोस्तों, खुशखबरी की बात यह है कि यूपी स्टेट मेडिकल फैकल्टी ने फर्स्ट राउंड का seat allotment letter जारी कर दिया है। अब कैसे आप लोग चेक करोगे, मैं सब कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक वॉच करना। और हाँ, कौन सा कॉलेज मिला है, कौन सा कोर्स मिला है और कितनी रैंक थी आपकी, ये भी आप लोग कमेंट में ज़रूर बता देना। और हाँ, अगर किसी को के जी एम यू में ओ टी मिला हो तो हाँ, स्पेशल आपके लिए है कि आप ज़रूर बता देना, क्योंकि मैं खुद ओ टी का स्टूडेंट हूँ। आप लोग आओगे तो मेरे जूनियर रहोगे, तो बता ज़रूर देना। तो कैसे चेक करना है चलिए फिर आपको बता देता हूँ। उससे पहले एक चीज़ और, आप सब लोग एक बात आपके दिमाग में ये थी कि आज संडे का दिन है या फिर शनिवार है, मतलब आप लोगों से कई बार किस सबने बताया है कि संडे को छुट्टी रहती है, कोई काम नहीं होता है, संडे को तो कुछ होगा ही नहीं। लेकिन दोस्तों मैंने बहुत सारे वीडियो में बताया फैकल्टी सिर्फ काम करती है, संडे शनिवार से कोई मतलब नहीं होता है, दिन से मतलब नहीं होता, रात से मतलब नहीं होता, काम से मतलब होता है, वो कभी भी कुछ भी जारी कर सकती है। तो आज है संडे का दिन, याद रखना, और संडे वाले दिन ही आपका अलॉटमेंट लेटर आया है। तो चलिए कैसे चेक करना है, अब आप लोग वेबसाइट पे आओगे तो आपको कहीं कोई ऑप्शन नहीं दिखेगा, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ। तो यहाँ पर आ जाना, आने के बाद यहाँ पर लिखा हुआ है लॉगिन, यहाँ पर लॉगिन का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर लॉगिन पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर आप सभी को आ जाना है और यहाँ पर लॉगिन कर लेना। जितने भी लोगों ने फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग की है उन सभी को लॉगिन कर देना। यहाँ पर यूज़र आईडी और पासवर्ड और यहाँ पर ये जो सिक्योरिटी पिन दिया हुआ है, अपने फ़ोन से ही चेक कर सकते हो सिक्योरिटी पिन। अब इस सिक्योरिटी पिन को यहाँ पर सात लिखा हुआ है, प्लस वन लिखा हुआ है बराबर, तो सात प्लस वन जोड़ोगे तो होगा आठ। तो आप जब अपना चेक करोगे तो यहाँ पर कुछ और भी लिखा हो सकता है, तो सात प्लस वन होता है आठ, तो यहाँ पर मैं आठ डाल दूँगा और फिर लॉगिन कर दूँगा, ठीक है। जैसे ही लॉगिन करूँगा तो आपका डिटेल खुल के आएगा। उसके बाद अगर आपको कोई सीट मिला होगा तो सीट अलॉटेड लिखा होगा, ये चीज़ दोस्तों है कंफर्म। तो इस तरीके से आप लोग चेक कर सकते हो, आपका अलॉटमेंट लेटर आ चुका है, आपको ज़्यादा कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। और सुबह तक हो सकता है आपको अदर लिंक भी चेक करने का मिल जाए, लेकिन फ़िलहाल अभी इसी तरीके से चेक हो रहा है, तो आप लोग अपना अलॉटमेंट लेटर ऐसे ही चेक कर सकते हो। और हाँ, आगे क्या-क्या होने वाला है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, किस कॉलेज की क्या फ़ीस है, सब कुछ मैं आने वाले वीडियोज़ में बताने वाला हूँ। इसीलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और telegram group स्पेशल आपके लिए ज़रूर ज्वाइन कर लेना। जो भी डाउट है, जो भी चीज़ें हैं वहाँ पर पूछ सकते हो। तो चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।